हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class seventh science chapter ten respiration in organism from the NCERT book. Previous videos में हमने रेस्पिरेशन के बारे में देखा, टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन के बारे में देखा है ना। उसके बाद हमने जो था डिफरेंट तरीके से ब्रीथिंग की प्रोसेस किस तरह से अलग-अलग मतलब कि रेट ऑफ ब्रीथिंग कब कैसे एक्टिविटी में किस तरह से होता है और किस तरह से हम ब्रीथ करते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं हमने कुछ प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस करी। अगर आपने हमारे वो प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। आगे हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो ब्रीथिंग की प्रोसेस को ही कंटिन्यू कर रहे हैं कि किस तरह से जो है हमें और चेंजेस देखने को मिलते हैं। After having learn that during breathing there are changes in size of the chest cavity, हमने ये देखा कि जब ब्रीथिंग करते हैं, हम सांस लेते या छोड़ते हैं तो साइज़ चेस्ट कैविटी के साइज़ में क्या होता है, चेंजेस होता है। Children got involve in the chest expansion competition, है ना, बच्चे इन्वॉल्व होते हैं, है ना, इस कंपटीशन में। Everyone was boasting that he she could expand it maximum. How about doing this activity in class with your classmates. किस तरह से ये कर सकते हैं ये देखना है। अब यदि हम देखें तो इसमें थोड़ा सा आगे ये बताया गया है, the air around us has various type of unwanted particles such as smoke, dust, pollen grains etcetera. हमारे आसपास जो एयर है जो हमारी बॉडी में जाती है उसमें कुछ अनवांटेड पार्टिकल्स भी होते हैं, जैसे कि स्मोक है, फिर डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, पोलन्स होते हैं, है ना। और जब इन इन पार्टिकल्स को अंदर लेते हैं तो the particles get trapped in the hair present in our nasal cavity, और ये पार्टिकल्स हमारी नेजल कैविटी में प्रेजेंट हेयर में ट्रैप्ड हो जाते हैं, फंस जाते हैं। However sometime these particle may get past the hair in the nasal cavity, but कई बार क्या होता है ये पार्टिकल यहाँ से निकल के अंदर चले जाते हैं। This may irritate the lining of the cavity, और फिर ये हमें क्या करते हैं, इरिटेट करते हैं, खुजली मचती है या कुछ और होता है। As a result which we sneeze, इसके कारण हम क्या, हमें छींक वगैरह आ जाती है। Sneezing expels these foreign particles from the inhaled air and a dust free clean air enters our body. और उस स्नीजिंग के कारण हमारी जितनी भी अनवांटेड पार्टिकल्स रहते हैं वो बॉडी से बाहर आ जाते हैं और हमारी बॉडी में फ्रेश एयर रहती है। ठीक है, अब यदि हम टेक केयर बताया गया है कि यदि हम कभी भी स्नीज कर रहे हैं तो cover your nose so that the foreign particles you expel are not inhaled by the other person. तो हमेशा अपनी नाक को बंद रखना चाहिए ताकि आपने जो फॉरेन पार्टिकल्स या अनवांटेड पार्टिकल्स आपकी बॉडी से बाहर निकले हैं वो किसी और की बॉडी के अंदर एंटर ना करें।
ठीक है, अब हम नेक्स्ट एक्टिविटी देख रहे हैं, एक्टिविटी 10.4। इस एक्टिविटी में क्या बताया है, टेक अ डीप ब्रीथ, एक गहरी सांस लेनी है। Measure the size of the chest with the measuring tape and record your observation in table 10.2। फिर उस वक्त एक गहरी सांस लेके अपने, अ, जो चेस्ट का साइज़ है उसको मेज़र करना है मेजरिंग टेप से और उसे इस टेबल में मेंशन करना है। ये देखो ड्यूरिंग इनहेलेशन बोलेंगे, ठीक है। तो ये आपने जब सांस अंदर ली तो ब्रेस्ट का साइज़, सॉरी चेस्ट का साइज़ क्या है उसको आपको मेज़र करना है, ठीक है। अब फिर, अ, measure the size of chest again when expanded and indicate which classmate show the maximum expansion of the chest. आपको, अ, साइज़ मेज़र करना है फिर से जब क्या हो एक्सपांड हो, है ना, और जो कि, अ, क्लास में किसका सबसे ज़्यादा हुआ है वो भी देखना है। We can understand the mechanism of breathing by a simple model. हम ब्रीथिंग को एक सिंपल मॉडल से समझ सकते हैं। फिर अब इसमें क्या करना है हमको, take a white plastic bottle. हमको क्या करनी है, एक चौड़ी प्लास्टिक बॉटल लेनी है। Remove the bottom, get a Y shaped glass or plastic tube. अब उसको क्या करना है हमको, उसका ये देखो ये इस तरह से बॉटम हटा के और उसमें वाई शेप्ड ग्लास जो है या प्लास्टिक ट्यूब इस तरह से अरेंज कर देनी है। ये लगा दी हमने इस तरह से, है ना, इसके अंदर से। फिर, अ, make a hole in lid so that tube may pass through it. अब उसके नीचे देखो हमने होल कर दिया ताकि ट्यूब जो है इसमें से निकल कर जा सके, ठीक है ना। अ, फिर to the fork end of the tube fix two deflated balloons. और नीचे की तरफ दो हमने पिचके हुए बैलून जो हैं, ये देखो इस तरह से दो बैलून जो हैं वो लगा दिए हैं, है ना। Introduce the tube into the bottle as a shown in figure 10.7। और इस ट्यूब को इस बॉटल में इस तरह से जैसे दिखाया गया है वैसे एंटर कर देना है। Now cap the bottle, seal it, make it all right to the open base of the bottle, tie and thin rubber और plastic sheet using a large rubber band. अब देखो जब इसको बंद करना हो तो इस तरह से ऐसे खींच के बंद किया जा सकता है, है ना। तो रबर शीट से इस तरह से ऐसे, और फिर जब ओपन करना हो तो फिर ऐसे ये इस तरह से नीचे अलग-अलग दो डायरेक्शन में देख सकते हैं। To understand the expansion of lungs, pull the rubber sheet from the base downwards and watch the balloon next. आपको एक्सपांशन देखना है तो रबर शीट को नीचे से खींचो, है ना। तो जैसे ही आप रबर शीट खींचोगे ये क्या होंगे, बैलून जो हैं वो फूल जाएँगे। तो बैलून का फूलना क्या बता रहा है, लंग्स के एक्सपांशन को, है ना। और जब आप, अ, रबर शीट को ऐसे धक्का दोगे, कॉन्ट्रैक्ट करोगे, तो ये बैलून क्या हो गए, पिचक गए, ठीक है। Push the rubber band plastic sheet up and observe the balloon. जब आपने इस तरह से इसे अप किया, ये देखो ये जब अप किया तो रबर शीट जो है वो आपको कैसी दिखाई दी है, देखो बैलून जो है वो पिचक गए इस वक्त, है ना। तो ये चेंजेस जो है इस वक्त ऐसे दिखाई दिए हैं।
Did you see any changes in the balloons? What do the balloons in this model represent? What does the rubber sheet represent? Now you should able to explain the mechanism of breathing. अब देखो जब आपने एक्सपॉन्ड किया तो ये जो आ, बैलून थे ये दोनों फूल गए हैं, मतलब इनका साइज़ बढ़ गया, और जब आपने इनको अंदर कॉन्ट्रैक्ट किया है तो बैलून पिचक गए। सेम इसी तरह से हमारा लंग्स भी फंक्शन करता है। जब डायफ्राम नीचे की तरफ जाता है तो एक्सपॉन्शन होता है और उस वक्त लंग्स का साइज़ बड़ा हो जाता है, और जब डायफ्राम ऊपर की तरफ जाता है तो रिलैक्सेशन होता है और लंग्स का साइज़ छोटा हो जाता है। तो आपको लंग्स की फंक्शनिंग समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम what do we breathe out, हम बाहर क्या निकालते हैं और आगे का देखेंगे। आपको इस पोर्शन में कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे मैसेज करके, कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक बार बुक ज़रूर रीड करिएगा। Keep study, keep watching. Thank you so much.